हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईओसीएल के बारे में कि आईओसीएल पे यहाँ पे अप्रेंटिस आया हुआ है आईटीआई ट्रेड वालों के लिए और डिप्लोमा वालों के लिए और बीटेक वालों के लिए। यहाँ भी जितने आईटीआई से रिलेटेड और डिप्लोमा से रिलेटेड और डिग्री से रिलेटेड यहाँ पे अप्रेंटिसशिप आया हुआ है, मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। बहुत ही अच्छी Vacancy है और हर आईटीआई ट्रेड वालों के लिए यहाँ पे Vacancy आया हुआ है, डिप्लोमा वालों के लिए भी आया हुआ है और बीटेक वालों के। यदि आपने आईटीआई कंप्लीट कर लिया है, बीटेक कंप्लीट कर लिया है, डिप्लोमा कंप्लीट कर लिया है, तो ये वीडियो आपको लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है। तो आइए हम ले चल रहे हैं आपको आईओसीएल का जो Vacancy आया हुआ है आपको कहाँ पे पता लगेगा। तो सबसे पहले आपको Oficial WEbsite iocl.com पर आ जाना है, जो कि Oficial WEbsite है। और जैसे ही आप आएंगे तो यहाँ पे what is news जो लिखा हुआ है न्यू, यहाँ पे शो ऑल पे आप क्लिक करेंगे। शो ऑल पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से एक फॉर्म टैब खुलकर आएगा जो कि कुछ इस प्रकार का होगा। इस टैब में आपको देखिए, जब आपने what is new पे क्लिक किया तो आपको यहाँ ढेर सारा आपको यहाँ पे अपडेट दिखाई दे रहा होगा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा notification for engagement of technical non technical apprentice under act 1961 at the IOCL limited eastern region. ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे सारे जितने भी अप्रेंटिसशिप के यहाँ पे Vacancy आया हुआ है आपको मिल जाएंगी। तो आपको नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन फॉर एंगेजमेंट वाले, इस पे पहले वाले पे क्लिक कर लेना है और आपको पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे पीडीएफ है ऑलरेडी, इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए मैं इसको डाउनलोड कर ले रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे इसका जो ऑफिशियल पीडीएफ था, नोटिफिकेशन था, मैं डाउनलोड कर लिया हूँ। तो चलिए इस वीडियो में हम आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाले हैं कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, सिलेक्शन मेथड क्या होगा, रिटन एग्जाम के होगा या मेरिट लिस्ट पे बेस पे होगा इसका आप सिलेक्शन, इसकी सिलेबस क्या होने वाली है रिटर्न होगा तो, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और आपको सैलरी कितना मिलेगा, स्टिपेंड कितना मिलेगा, और साथ ही साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे आपको ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए और कैसे भर पाएंगे, इंपॉर्टेंट डेट क्या है यानी कि कब तक लास्ट डेट रहेगा, कब स्टार्ट हुआ है और रिटन टेस्ट कहाँ कहाँ होगा, इसकी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो कहाँ कहाँ आपको एग्जाम में भरते वक्त ध्यान रखिएगा कि आप कहाँ एग्जाम दे सकते हैं, अपना सेंटर कैसे चूज करेंगे। तो इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल से बात करने वाला हूँ। चलिए यहाँ पे आइए दिखाते हैं हम आपको। देखिए दोस्तों, जो यहाँ पे ट्रेड अप्रेंटिसशिप है फिटर वालों के लिए, इलेक्ट्रिशियन के, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के, instrument mechanic, machinist, mechanical, electrical, instrument, instrumentation, civil, electrical, electronics, फिर आप electronics, data entry operator, fresher apprentice, retail sale associate fresher, data entry operator skills, certificate holder, retail sales association. तो लगभग यहाँ पे आप देख सकते हैं वेस्ट बंगाल का है ये Vacancy, नब्बे, एक सौ तेईस, दो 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 Vacancy आया हुआ है हर ट्रेड में।
तो यहाँ पे देख सकते हैं वेस्ट बंगाल का जो टोटल है यहाँ पे वैकेंसी है, ये लगभग आपका लगभग लगभग ढाई सौ के आसपास आया हुआ है। तो हर स्टेट में IOCL का वैकेंसी आया हुआ है। यहाँ पे बिहार का वैकेंसी आया हुआ है, देखिए तीस चालीस दो एक एक। तो यहाँ पे हर ट्रेड का है, देखिए आप देख सकते हैं बिहार में भी हर ट्रेड है, fitter, electrician, electro electronic mechanics, instrument mechanic, machinist, mechanical, electrical, instrument mechanic, civil, electrical, electronics, electronics, data operating. तो यहाँ पे लगभग लगभग सभी ट्रेड है। यहाँ की मैकेनिक मोटर व्हीकल वालों के लिए भी यहाँ पे अप्रेंटिसशिप आया हुआ है। तो आपको फार्म को ध्यानपूर्वक देखना है, हर स्टेट में आया हुआ है। देखिए ओडिशा की वैकेंसी है, फिर उसके बाद ओडिशा में सभी ट्रेड है, फिर आपका झारखंड से आया हुआ है। तो आपको स्टेट वाइज यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। चलिए, तो क्वालिफिकेशन आपका क्या रहना चाहिए? देखिए ट्रेड अप्रेंटिस फिटर वालों के लिए matric with regular full time ITI course होना चाहिए। इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए ये भी आईटीआई होना चाहिए, जो कि फुल एनसीवीटी एससीवीटी दोनों यहाँ पे एलिजिबल हैं। जबकि ये एनसीवीटी वाले हमेशा एलिजिबल रहते हैं, लेकिन अच्छी बात है कि एससीवीटी वाले भी एलिजिबल हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक जो आईटीआई की हैं वो भी एलिजिबल है यहाँ पे। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के जो हैं वो भी एलिजिबल है एनसीवीटी एससीवीटी से। आईटीआई जो मैकेनिक मशीनिस्ट है उनके लिए भी है यहाँ पे वैकेंसी। अब देखिए यहाँ पे डिप्लोमा वाले के लिए भी वैकेंसी कुछ निकला हुआ है। देखिए यहाँ पे टेक्नीशियन अप्रेंटिस मैकेनिकल वालों के three year diploma in mechanical engineering होना चाहिए, आपका मिनिमम आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिकल वालों के लिए डिप्लोमा जो है थ्री इयर्स के डिप्लोमा जिनके पास है उनको भी यहाँ पे एलिजिबल है। मिनिमम जो मार्क होना चाहिए उनका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। फिर यहाँ इंस्ट्रूमेंटेशन का निकला हुआ है, जिनका थ्री इयर्स का डिप्लोमा है इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग से, किसी भी इंस्टीट्यूट से फिफ्टी परसेंट मार्क से, वो भी एलिजिबल है। यहाँ डिप्लोमा का सिविल वालों के लिए भी आया है, मिनिमम फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, तो आप इस फार्म के लिए एलिजिबल है। फिर यहाँ डिप्लोमा का है three years diploma electrical electronics जो की है, ये भी फिफ्टी परसेंट आना चाहिए। फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जो इंजीनियरिंग की है डिप्लोमा इंजीनियरिंग, वो भी एलिजिबल है फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ। यहाँ देखिए ग्रेजुएशन जो है, जिनके पास जो बीटेक वगैरह किए हैं या कोई भी ग्रेजुएशन किए हैं, full time graduation in any discipline with fifty percent mark in general OB, तो ये भी एलिजिबल है। यहाँ पे डाटा ऑपरेटर फ्रेशर के लिए भी non graduate with twelve pass qualification होना चाहिए। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए क्लास ट्वेल्व होना चाहिए या इसकी इक्विवेलेंट कोई सर्टिफिकेट होना चाहिए। दूसरा है यहाँ पे ट्रेड अप्रेंटिस जो आया हुआ है रिटेल सेल्स एसोसिएशन का non graduation with twelve pass qualification. तो यहाँ पे देख सकते हैं trade retail association minimum twelve pass है, ठीक है। तो यहाँ लगभग लगभग सभी हमने डिस्कस कर दिया कि क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। अब आइए हम बात करते हैं आप लोगों से। यहाँ पे देखिए बहुत चीज़ें दिया है, लेकिन मैं जो इंपॉर्टेंट है वो बातें करूंगा इस वीडियो में। एज लिमिट जो आपका होना चाहिए मिनिमम 18 साल का होना चाहिए और मैक्सिमम 12 ईयर का होना चाहिए। इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस तक आपका एज मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 24 साल होना चाहिए।
एज रिलैक्सेशन है अलग अलग S T S C O B C वालों के लिए, पी डब्ल्यू डी वालों के लिए। यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है मैं वही डिस्कस करने वाला हूँ दोस्तों। जो मार्कशीट है आपका वो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट यानी कि क्लास टेन का examination shall be only acceptable document is support of age, यानी कि एज लिमिट आपका जो सर्टिफिकेट है हाई स्कूल वाला उस पर आपका एज मिनिमम 18 और 24 साल आना चाहिए, मिनिमम 18 मैक्सिमम 24 साल। चलिए और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। पीरियड ऑफ अप्रेंटिस ट्रेनिंग कितने साल का होने वाला है, तो 12 month for all discipline except, except किसको छोड़कर, ट्रेड अप्रेंटिस जो है data entry operator fresher apprentice will be having 15 month training, और ट्रेड अप्रेंटिस जो रिटेल सेल्स वगैरह के हैं वो चौदह मंथ के होंगे। Date of reckon eligibility criteria जो होनी चाहिए, जो आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए ये आपका इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस से पहले का होना चाहिए, ये एज क्राइटेरिया वगैरह। फिर आपका सिलेक्शन जो मेथड होगा वो जो होगा सिलेक्शन आपका यहाँ पे रिटन एग्जाम के माध्यम से होगा, जो कि 90 मिनट आपको मिलेंगे। यहाँ पे आपको written test will be comprise 100 question with objective type multiple choice question होंगे, यानी कि 100 बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, जो कि आपका यहाँ पे प्रश्न पूछा जाएगा वो होगा इंग्लिश, हिंदी और ट्रेड दोनों लैंग्वेज में आएगा। ठीक है, जो 100 मल्टीपल क्वेश्चन होंगे वो इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज में आएंगे। अब देखिए ट्रेड अप्रेंटिस अकाउंटेंट, इसमें जो सिलेबस है उनका ये general aptitude including quantity aptitude 30 marks का होगा, यानी कि आपके पास मैथ का क्वेश्चन 30 नंबर का आएगा, फिर रीजनिंग 30 नंबर का आएगा और बेसिक लैंग्वेज इंग्लिश का जो आएगा वो 40 मार्क का आएगा। फिर देखिए यहाँ पे ट्रेड अप्रेंटिस जो कि fitter, electrician, electronics mechanic, instrument mechanic, machinist and technician apprentice जो कि डिप्लोमा वाले के लिए है, mechanical, electrical, instrumentation, civil, electrical, electronics and electronics, ठीक है, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स जो है, तो इनका जो है जो यहाँ पे डिप्लोमा वाले हैं और फिटर वाले हैं तो वो ध्यान दीजिए। जो technical acumen relevant discipline 40 marks का होगा, यानी कि जो आपका ट्रेड होगा उसे 40 मार्क्स पूछा जाएगा। और जो क्वांटिटी एप्टीट्यूड मैथ वाला क्वेश्चन है, जेनरिक एप्टीट्यूड वो 20 मार्क का होगा और रीजनिंग 20 मार्क का होगा और इंग्लिश लैंग्वेज 20 मार्क का होगा। यहाँ पे देखिए ट्रेड अप्रेंटिस यानी कि data entry operator retail sales वालों के लिए जेनरिक एप्टीट्यूड 30 मार्क का होगा, ठीक है, मैथ 30 मार्क का होगा और रीजनिंग 30 मार्क का होगा और 40 जो क्वेश्चन होंगे इंग्लिश का होगा। यहाँ पे आपको मिनिमम ध्यान देना है, the candidate will have to secure minimum 40% mark in written test. आपको मिनिमम 40% मार्क लाना ही लाना है आपके जो ट्रेड से पूछा जा रहा है, और जो भी यहाँ पे 100 क्वेश्चन आ रहे हैं उसमें 40% पासिंग मार्क है, यानी कि 40% आपका मार्क सही होना चाहिए तो आप एलिजिबल हैं। The minimum qualification mark shall be 35% of candidate belonging to S C S T against reserve. अब चलिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट और चीज़ें बात करेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको क्या क्या लगने वाला है, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अभी नहीं लगेगा दोस्तों, ये बाद में मैं बता दूंगा जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वैसे यहाँ पे देख लीजिए टेंथ सर्टिफिकेट लगने वाला है, ठीक है, S T S C O B C की सर्टिफिकेट लगेगा आपका, क्लास ट्वेल्व का मार्कशीट लगेगा, जो भी इसमें होगा आपका वो लगेगा। क्लास ट्वेल्व फाइनल ITI जो है वो लगेगा, N C V T S C V T जिससे भी है, या डिप्लोमा किए होंगे तो उसका सर्टिफिकेट लगेगा। फिर आपका जो पांचवा नंबर है कन्वर्जन सर्टिफिकेट CGPA, वो CGPA वालों का है वो लगेगा। फिर certificate mention the date of publication of result from the principal of the polytechnic school institute, वो लगेगा आपका। फिर आप कैंडिडेट अप्लाइंग अगर डिसिप्लिन, जो डिसिप्लिन आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे, जो भी ट्रेड आप अप्लाई करेंगे उसका सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट बोल रहा हूँ, वो फॉर्म आपको डाउनलोड कर लेना है। फिर आपको एनी अदर डॉक्यूमेंट जो होंगे, सर्टिफिकेट होंगे, वो सभी लगेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये आपका मैंने इंपॉर्टेंट था। अब यहाँ पे चलिए कुछ और इम्पोर्टेंट आपको मैं बताऊँ जो चीज़ें हैं यहाँ पे आपको ध्यान देना है, कैसे अप्लाई करना है। तो अप्लाई के लिए आपको IOCL web से apply online कर लेंगे। आपको मैं बता दे रहा हूँ कैसे अप्लाई करेंगे। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन होना होगा अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे, जो कि ITI वालों का है, और ये जो BOPT जो है यानी कि ये पोर्टल डिप्लोमा वाले के, तो इस पर रजिस्ट्रेशन नंबर आपको लेना होगा, अप्रेंटिसशिप वाला रजिस्ट्रेशन नंबर वो आपके पास होना चाहिए। उसके बाद IOCL के Oficial WEbsite पे आप आ जाएंगे, देखिए यहाँ पे, और आपको अप्रेंटिसशिप पे जाना है, कैरियर में जाना है, अप्रेंटिसशिप में जाना है, engagement of technical and non technical apprentice in eastern region पे जाना है। Only online mode application will be acceptable, यानी कि आपको ऑनलाइन करेंगे तभी ये एक्सेप्टेबल होगा आपके लिए, ठीक है। Eligible candidate will be intimated by email SMS for downloading admit card for the written test. और जब आपका रिटन टेस्ट होगा आपको क्या कर दिया जाएगा, एसएमएस और ईमेल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा। तो ये फॉर्म आप जरूर भरिए, आपका फॉर्म छूटेगा नहीं। यहाँ पे रिक्वायरमेंट क्या होगा आपको ऑनलाइन फॉर्म भरते वक्त, ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म भरते वक्त आपको क्या ध्यान देना है, तो देखिए यहाँ पे जो ध्यान देना है, the candidate must have an active email ID, active email ID होना चाहिए और मोबाइल नंबर होना चाहिए, which must be valid for at least one year as all future communication with candidate will be take place through the email SMS alert. यानी कि आपको ईमेल और मोबाइल नंबर करंट में होना चाहिए, जो कि एक साल के लिए वैलिडिटी होनी चाहिए, क्योंकि आपका जो एसएमएस आएगा या ईमेल आएगा उसी पे आने वाला है, ठीक है। जो भी आपका यहाँ पे कम्युनिकेशन होगा उसी के माध्यम से होगा कि डाउनलोड कर लीजिए अपनी एडमिट कार्ड वगैरह सभी चीज़ें। और आपको IOCL पे जाना है, कैरियर्स पे जाना है, IOCL dot com पे जाना है, career apprenticeship engagement of technical non technical apprentice in eastern region पे आपको क्लिक करना है, मार्केटिंग डिवीजन पे। अब यहाँ पे ध्यान देना है कि जो फॉर्म आप भरेंगे तो ये आपको क्या करना है, पीडीएफ फॉर्मेट में बना लेना है। क्या करना है, रीड रेडी इन पीडीएफ या जेपीजी फॉर्मेट में कर लेना है। Not exceeding size जो 100 केबी से अधिक नहीं होना चाहिए। जो भी आप जेपीजी बनाएंगे या पीडीएफ बनाएंगे वो 100 केबी से अधिक नहीं होना चाहिए। अप्लाई के लिए आप क्या क्या डॉक्यूमेंट ले सकते हैं, टेंथ का, ठीक है, जो हाई स्कूल का मार्कशीट है वो ले लीजिएगा। उसके बाद जिस पे आपका डेट ऑफ बर्थ लिखा होगा, certificate of the prescribe education qualification, IT, graduation, diploma, engineering, जो भी है आपके पास आईटीआई है, ग्रेजुएशन, डिप्लोमा है, उसका सर्टिफिकेट आपको क्या करना है, अपलोड करना है। EWS certificate, OBC, ST, SC certificate होगा तो वो भी अपलोड करना है। Signature in blank ink, black ink में आपका सिग्नेचर होना चाहिए, वो अपलोड करना है। और recent colour passport size photograph और आपका फोटो, ये चीज़ें आपको होगा तो ये आप ऑनलाइन अपलोड करेंगे। अब आइए अदर रिक्वायरमेंट क्या होगा आपका, आपका रजिस्ट्रेशन देमसेल्फ करना है अप्रेंटिसशिप आरडीएटी पे या बीओपीटीसी पे या एनएसडीसी पे through the government portal. Candidate have a PAN card, आपके पास एक पैन कार्ड होना चाहिए या एक आधार कार्ड होना चाहिए और बैंक अकाउंट और चेकबुक कोई भी हो वो होना चाहिए प्रिंटेड फॉर्मेट में। अब आइए यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो डेट दिया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट डेट से जो स्टार्ट हुआ है ये form, date of application opening online application 28/1/2021, यानी कि 28 जनवरी 2021 से 11 एम से स्टार्ट हो चुका है। लास्ट जो डेट जो है एप्लीकेशन सबमिट करने का वो छब्बीस जनवरी छब्बीस फरवरी 2021 तक है, जो कि 5 पीएम तक रहेगा। फिर यहाँ पे तीसरा जो है tentative date for download admit card की जो डेट है वो एक, एक तारीख तीन का महीना 2021, यानी कि 1 मार्च का आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा 5 पीएम पे, जो कि आपको डाउनलोड कर लेना है। आपका जो रिटन टेस्ट होगा वो चौदह चौदह मार्च को होगा ग्यारह एम पे। तो देख लीजिए रिटन टेस्ट आपका 14 मार्च को होने वाला है। उसके बाद tentative date for upload provisionally qualified candidate for document verification, document verification आपका 25 मार्च 2021 को होगा, जो कि 5 पीएम से स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे आता है कि written test will be conduct at Kolkata. जो रिटन टेस्ट होगा वो कलकत्ता, पटना, भुवनेश्वर, रांची और गुवाहाटी में होने वाला है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है, please note that any change in date of the written examination RCT will be intimated through the IOCL website. Hence candidates are advised to regularly check the website for any update. तो आपको देखिए यहाँ पे जो रिटन टेस्ट है ये बदल सकता है, मतलब कि ये बोल रहा है, इसलिए आपको IOCL पे हमेशा विजिट करते रहना होना चाहिए सभी अपडेट के लिए। तो आपको ये फॉर्म भरने में समझ में आ गया होगा सभी इंपॉर्टेंट डेट क्या है, क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, क्या क्या सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। यदि आप ये फॉर्म भर रहे हैं तो ये वीडियो पहले देखिएगा और इसके बाद यदि फॉर्म भरने में कोई दिक्कत हो रहा है तो आप मुझे इस वीडियो के माध्यम से कमेंट करिए। अगर आपको लगेगा कि मुझे वीडियो बनाना चाहिए फॉर्म भरने वाला, तो मैं वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys. यदि वे ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे मैं लाता रहता हूँ आपके लिए जॉब से रिलेटेड, अप्रेंटिस से रिलेटेड और आपकी government job technical non technical तैयारी करवाता रहता हूँ। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys.